हलो दोस्तो मैं हूं रोसन और आप लोग देख रहे हैं नेचरल देशी मुर्गी तो दोस्तो आप लोग का काफी रिक्वेश्ट आ रहा था कि अपना मुर्गी दिखाईए तो दोस्तो देख सकते हैं मेरे मुर्गी अभी किस प्रकार से दोस्तो बांस में बैठी हुए क्यों कि दूस्त अभी साम वाक्त हो चुका है दूस्तो और अभी मेरा d device आप लो सब्सक्राइब करभी धर के आसके सब्सक्राइब कर देख सकते हैं क्योंकि दोस्तोच दोर चूजे वाले मुर्गियों को दूस्तों हमने बांद के रखता हों दूस्तों क्योंकि खुला अर्यओं है दोस तो खत्र होता है तो अभी छोटे है तो भाग नहीं पाएगी तो दूस्तों देख सकते हैं यह यह मेरे तो है दोस्तों मुर्गा और मुर्गिया तो दोस्तों आप लोग को सामने से दिखाता हूं तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह मेरा चार मंत का मुर्गिया है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इन में से यह शुरू वाली मुर्गी है उसके बाद मुर्गा है दोस्तों फिर मुर्गा है उसके बाद भी मुर्गा है दोस्तों उसके बाद आप लोगो मैं दिखाता हूँ आगे वाला मुर्गी है दोस्तों उधर सबसे किनारे वाला आप लोग देख सकते हैं यह भी मेरा मुर्गी है द हैं दोस्तों तो देख सकते हैं यहां पर हैं दोस्तों कुछ तो दोस्तों मेरे तीन मुर्गिा जुझे निकाले तो दोस्तों अभी तो यह रशी खोल देता हूं क्योंकि अभी साम की वक्ति क्ना रमेरे पर दोस्तों बांद के रखते हैं और कुछ बारिस वगेरा आने से ऊब खोट दोस्तों बचेगा बोल के कीच सगण अ सबून खाने के लिए सब उतावले तो चुजे दोस्तो आज छटा दिन हुआ है तो यह पी चुजा दोस्तो मेरा नई मर रहा है आप हम कोई बाहर का फीड ने खिला रहे हैं इनको दोस्तों द凌क्डदीट और दोस्तों चावल कदना देते हैं जित्व कहतं तो पानी में कुए कि दोस्तों चूजे बर चूंप यह दो कि और चल जायकश बड़ा मर जाएगी तो दोस्तो आप लोग छोटा गड़ा वाला ही दोस्तो कटोरा देने देख सकते हैं दोस्तो कितने तो दोस्तो आप लोग को यही दिखाया था यह कड़ाकनात का है दोस्तो और यह दोस्तो देसी वाले हैं दोस्तों कितने स्वस्त है दोस्तों देखिए दोस्तों तो दोस्तों आप लोग को पास कितने मुर्गियां है कुन-कुन सी मुर्गियां है दोस्तों आप लोग कैसे दोस्तों फालन करते हो दोस्तों अपना राय दोस्तों कमेंट में जरूर देजिएगा और दोस्तों अगला और दोस्तों कमेंट करते हो तो दोस्तों आप लोग का हर कमेंट दोस्तों हम देखता हूं तो दोस्तों आज इतना ही रहेगा दोस्तों वीडियो ज्यादा लंबा हो रहा है दोस्तों तो दोस्तों अब हम दर्वाजा खौल देते हैं दोस्तों तो यही है मेरा दोस्तों यहीं पे रखता हूं दोस्तों चोटा साथ जादा बड़ा नहीं है दोस्तों और पूरा इधर खुला एरिया है दोस्तों देख सकते हैं इधर पूरा दिनबर खुले में रहती है और फ्री रेंज दोस्तो कीड़े मकोड़े ही खाती है और हम दाना वगरा नहीं डालते हैं बस कभी कभार किसी दिन डाल दिया तो डाल दिया वरना नहीं डालते हैं और वो देख सकते हैं दोस्तों मेरा मुर्गा है दोस्तों वो सुरुवाती दोस्तों सेवन मन्थ हो गया है दोस्तों मेरा यूटूब का तो दोस्तों सुरुवात से ही दोस्तों यह मुर्गा को आप लोग देखते आ रहे हों मेरे पास अभी बड़ा में दोस्तों एक ही मुर क्योंकि यह यह साइज की दोस्तों एक केजी की हो गया है तो तो दोस्तों वीडियो पे दोस्तों बने रहने के लिए दोस्तों धन्यवाद वीडियो पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और एक लाइक दोस्तों आपने के लिए बनता है धन्यवाद दोस्तो कर दो कर दो